arguments, arguments, arguments का हिंदी मीनिंग होता है बहस, तर्क वितर्क, युक्ती, सार, भावार्त, सास्त्रार्त, वाद विवाद, लडाई जगडा, इत्यादी तो चलिए friends इसको example के थुरू कलियर करने की कोशिश करते हैं तो हमारा first example है, she had a big argument with her husband, इसका मतलब उसका अपने पती के साथ बड़ा जगडा हो गया तो friends एक next example देख लेते हैं ताकि हम अच्छे से समझ पाए तो next example है, suddenly the simple arguments developed into a real fight इसका मतलब हुआ, अचानक से एक मामूली वहस वास्तिविक लड़ाई में तबदील हो गई अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिलकुल न भूलें ताकि हमारी वीडियो की लेटिस्ट अपडेट आप तक पहुंचती रहें थैंक्स पूर वाचिंग